हेलो जी गुड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब? तो आज एक नया एक्सपीरियंस करने जा रही हूँ तो क्यों ना आप लोगों के साथ एक्सपीरियंस किया जाए। तो मैं जा रही हूँ nail extension करवाने for first time of course मेरे नेल्स है ऑलरेडी नेचुरल नेल्स है बट I am पता नहीं मुझे मन कर रहा है कि मैं कराऊँ because ये हाथ में तो है but let me show you ये हाथ में नेल्स नहीं है इतने, बहुत छोटे छोटे से है। तो पता नहीं मेरा मन कर रहा है कि मैं कराऊं एंड let's see के कैसा है। पहले मैंने डिसाइडेड नहीं है कि nail extension ही कराऊं या जेल नेल पे करा दूँ या जो भी है मैं वहाँ पे ही डिसाइड करूँगी, उनसे डिस्कस करके ऑफकोर्स उनकी गाइडेंस लेके ही। तो let's see के क्या होता है। मेन प्रॉब्लम है कि मेरे को मेरा ये वाला नेल बिल्कुल पसंद नहीं है। ये पता नहीं कौन से डायरेक्शन में जाता है, देखो स्ट्रेट है ही नहीं, वो कोई और ही डायरेक्शन में चला जाता है। तो let's see या फिर नेल शेप करा के या कुछ कराओ, देखते हैं वहाँ जाके डिसाइड होगा। अगर एक्सटेंशन होगा तो आप वो देख लेना, नहीं तो देख लेना कि क्या होता है। एनीवेज मैं मस्त नहा धो के रेडी हो गई हूँ। अभी मुझे लेट हो रहा है, बारह बजे का अपॉइंटमेंट है और ऑलरेडी बारह यहाँ पे बज गए। तो लेट्स गो फटाफट एंड मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे एक्सपीरियंस रहता है। लेट्स गो.
तो यहाँ पे मैं पहुँच गई थी नेल स्टूडियो। तो ये मैं आपको पहले बिफोर के शूट बता रही हूँ कि मेरे नेल्स कैसे दिख रहे हैं बिफोर। एंड then उन्होंने स्टार्ट कर लिया था मेरा nail extension का प्रोसेस, जिसमें सबसे पहले उन्होंने मेरे क्यूटिकल्स को पुश किया था। एंड उससे होता ये है अच्छी गैपिंग मिल जाती है और बहुत अच्छे से आपके जो नेल्स है वो स्टे करते हैं। Then उसने मेरे जो ओरिजिनल नेल्स थे उन्होंने वो हटाए एंड uh, सारे कुछ नेल्स हटा दिए, एकदम नई के बराबर जितने नेल्स रखे। Then उन्होंने बफ किया, बहुत अच्छे से बफ किया। बफ करने का रीज़न ये होता है कि आपकी जो एक्सेस ऑयल निकलता है आपके नेल्स के ऊपर उसे हटाना होता है, उसके वजह से फिर आपके अच्छे से नेल्स स्टे करेंगे और कोई इन्फेक्शन नहीं होगा। उसके बाद जो क्यूटिकल्स पुश किए थे उसे रिमूव किया एंड uh, सारा डेड स्किन्स निकाल दिया। Then उन्होंने माप के देखा मेरे नेल्स के अकॉर्डिंग कौन सा नेल परफेक्ट साइज़ में फिट होगा, वो उन्होंने चेक किया एंड उसके बाद उन्होंने यहाँ पे लगाए नेल सारे एक ग्लू की हेल्प से स्टिक किए। पहले तो मैंने सोच में आ गई कि ये हाफ नेल पे क्यों स्टिच किए हैं, ये कैसे कंप्लीट होगा, लाइक ऐसे दिखेगा क्या, क्योंकि मैं ये फ़र्स्ट टाइम एक्सपीरियंस कर रही थी और मुझे लगता है कि मैंने देखा भी फ़र्स्ट टाइम ही है। मैंने कोई पहले वीडियो वगैरह भी नहीं देखी थी कि ये कैसे लगते हैं, बट then to मैंने ट्राई करना चाहा था तो मैंने कर लिया। बट फिर मुझे धीरे धीरे जब प्रोसेस कंप्लीट होने लगा तब मुझे समझ में आया। बाय the way मैं यहाँ पे गई थी Venusian nail studio, ये बेंगलुरु हेब्बाल केम्पापुरा रोड पे है। Then उन्होंने बहुत लंबे लंबे नेल्स लगाए थे तो उन्होंने मेरे डिज़ायर साइज़ के अकॉर्डिंग कट कर दिए एंड शेप के अकॉर्डिंग उसे शेप करने स्टार्ट कर दिया। तो मैंने यहाँ पे आलमंड शेप लिया था क्योंकि उन्होंने मुझे सजेस्ट किया था कि फ़र्स्ट टाइम है तो आलमंड नेल ज़्यादा बेटर ऑप्शन है बिकॉज़ वो ज़्यादा अटक के ये नहीं आपके कुछ भी काम करने में क्योंकि वो इवन होता है सारे साइड से। तो उन्होंने आलमंड शेप बनाया, जो मुझे अच्छा लगा था क्योंकि मैं भी यही चाहती थी। देन उन्होंने कुछ तो ये एक मशीन से बफ किया और जो भी, जो नेल था, एक्स्ट्रा नेल जो लगाया था आर्टिफिशियल एक्रेलिक वाला, उससे हटाया और उसको एकदम इवन आउट कर लिया मेरे नेल्स के हिसाब से। देन उन्होंने यहाँ पे जेल नेल पेंट के जेल से nail extension किया एंड ये भी प्रोसेस बहुत ही सूदिंग था और बहुत ही अच्छा था। Like I was enjoying the all the processes and लेकिन ये मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छे एक्सपीरियंस से ही आता है। ऑफ कोर्स ये नेल्स uh, घर पे नहीं कर सकते तो इन्होंने उस तरीके से सारा कुछ यहाँ पे एक एक करके लगा दिया, सारे नेल्स को कंप्लीट कर दिया। देन उन्होंने अप्लाई किया यहाँ पे gel gel nail paint. Gel nail paint बहुत ही अच्छे से स्टे करता है आपके हाथों पे, जब तक आप निकालोगे नहीं तब तक नहीं निकलता। And which was like very good. Like मैं, मुझे पता नहीं था, आई वॉज नॉट नोइंग कि यहाँ पे कोई जेल नेल पेंट यूज़ होने वाला है, तो मैंने उसको यही पूछा था कि कहीं ये नेल पेंट निकल तो नहीं जाएगी। देन उन्होंने मुझे यूवी रेज में रखने के लिए कहा, यहाँ पे हाथ रखने से ही वो ड्राई अप होता है जो नेल नेल पेंट है। देन उन्होंने मेरा एक नेल आर्ट भी किया, ये इस तरीके से फ्रेंच टिप वाला नेल आर्ट किया and this was the final look. I was loving it so amazing. और उन्होंने कॉम्प्लीमेंट्री स्टोन्स भी लगाए थे एंड ये फ्लैश लाइट में तो क्या गजब लग रहा था, मतलब इतना फ्लॉन्ट किया मैंने इस नेल्स को लेके, मज़ा ही आ गया।